मशकार दोस्तों, स्वागत थे आप सभी लोगों का एक बार फिर से दोस्तों, ये है दुनिया की सबसे अमीर राशी साल 2023 से साल 2040 तक साथवे आसमान पर रहेगा इन राशी वालों का भाग्य जी हाँ दोस्तों, भगवान भोलेनात के आशिर्वात से 12 राशियों में से कुछ राशियां बहुती भाग्यशाली साबित होने वाली है जी हाँ, तो भगवान भोलेनात इन राशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गए है जिसे अब इन राशी वालों के लिए साल 2023 से साल 2040 तक का समय बहुत अच्छा समय साबित होने वाला है जी हाँ दोस्तों इस समय में इन राशी वालों को भगवान भुलेनात के आशिरवाद से अनेग प्रकार की बड़ी-बड़ी खुशखबरियां बड़े-बड़े लाब, धनलाब और बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिसे अभी इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा और भागेशाली राशियां ये कौन-कौनसी है जिनको भगवान भुलेनात के आशिरवाद से साल 2023 से साल 2040 तक के समय में अनेग प्रकार की बड़ी-बड़ी खुशखबरियां या बड़े-बड़े लाब मिलने वाले हैं ये राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं इन्ही कुछ भागेशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्यूंकि ये वीडियो इन प्रफ्वेस्ट है भगवान भुलेनाथ के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक करें कमेंट बॉक्स में जै भुलेनाथ अविश्य लिखें जिससे भुलेनाथ का आशिरवात आपको सीधे प्राप्त हो सकें अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करें और जादा से जादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेर करें चलिए तो अब बात करते हैं उन भागिशाली राशों के बारे में जिनके लिए भगवान भोलेनात के आशिर्वात से साल 2023 से साल 2040 तक का समय बहुती अच्छा साबित होने वाला है इस समय में ये राशी वाले धन से माला माल होंगे यूं कहें कि इस समय में इन राशी वालों का भाग्य सात्वे आस्मान पर रहेगा चलिए शुरू करते हैं दोस्तों इसमें कोई शक नहीं है कि व्यक्ति के जीवन में ग्रहों का काफी मैत्व होता है जहां जब व्यक्ति के जीवन में कुछ भी अच्छा या बुरा होता है तो उसमें ग्रहों का बहुत बड़ा हात होता है गौर तलब है कि अगर किसी व्यक्ति के जीवन में ग्रहों की सिति अनुकूल हो तो उसके जीवन में सब कुछ अच्छा ही होता है अगर ग्रहों की सिथी अच्छी ना हो तो व्यक्ति के जीवन में दुखों का पहाड भी तूट सकता है वहीं शास्त्रों के अनुसार भगवान शिव को इस पूरी स्रिष्टी का निर्माता कहा जाता है केवल इतना ही नहीं इसके अलावा भगवान शिव को देवों के देव महादेव भी कहा जाता है यानि धार्मिक शास्त्रों के अनुसार भगवान शिव का स्थान बेहत उंचा है हालंकि भगवान शिव सुभाव से जितने भूले माने जाते हैं उतना ही ज़्यादा उन्हें क्रोध भी आता है मगर इसमें कोई शक नहीं है कि भगवान भोलेनाज को खुश करना बेहत आसान है जी हां जिस यक्ति पर एक भार भगवान शिव की क्रिपा हो जाए यकीनन उसका अच्छा समय आने से कोई नहीं रोक सकता बहराल आज इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राश्यों के बारे में बताने वाले हैं जिन पर भगवान शिव की क्रिपा हो गई है जिससे अब इन राशी वालों के लिए साल 2023 से साल 2040 तक का समय बहुती अच्छा समय साबित होगा इनका भाग अब उदय होने वाला है जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कि भगवान शिव की क्रिपा से इन राशी वालों के जीवन में अब बड़ा परिवर्तन होने वाला है इन राशी वालों के जीवन में अब खुशियां ही खुशियां आने वाली है जी हाँ दोस्तों इन खुशकस्मत राशियों के बारे में बात कर रहे हैं उन नसीब और भागशाली राशियों में से जो पहली राशी है जिनके लिए भगवान भोले नात के आशिरवाद से सा 2023 से साल, 2040 तक का समय बहुत ही अच्छा समय सावित होगा दोस्तों सबसे पहली राशी है मेश राशी मेश राशी वालों को बता दें कि भगवान शिव मेश राशी वालों के लोगों पर इस समय बहुत ही अपनी अपार कृपा बरसाने वाले हैं बता दें कि ना केविल इस समय में इस राशी वालों को धनलाब होगा बलकि इनके व्यापार में खूब तरक्य होगी इस राशी वालों को धनलाब होंगे, बलकि इनके व्यापार में भी खुब तरक्य होगी, इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं, उनको तरक्य मिलने के पूरे योग है, जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं, तो हो सपना भी इनका जल्दी पूरा ह जाएगा दोस्तों आपको बता दे नौकरी प्राप्ति के योग हैं मेश राशी वालों इस समय में गौरतलब्य की आपके जो भी कारे रुके हुए हैं सफलता पूर्वक पूरे होंगे नौकरी की दुरुष्टी से इन राशी वालों को इस समय बहुती अच्छा प्रमोशन म लेगा घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा घर परिवार में सुख शांती का वातावरन रहेगा आपको बता दे सभी कारे सभी मनोकामना भगवान शिव आपकी पूरी करेंगे आपके लिए इस समय भरपूर तरकी का समय आने वाला है दूसरी राशी है सिंग रा बोग बन रहे हैं साल 2023 से साल 2040 तक सिंग राशी वालों भरपूर लाग उठा ले महादेव की कृपा सिंग राशी पर इस समय बेहधी महरबान हैं बताते आपको ना केवल इस समय मान समान मिलेगा बलकि समाज द्वारा आपको काफी तारीफ भी की जाएगी इसके अलावा आ आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा साथी साथ इस समय में आपको काफी धनलाब होगा जहां तक एक तरफ से परिवार में खुश्यों का माहोल बना रहेगा वहीं दूसरी तरफ आपको व्यापार में भी व्रिधी होगी ये समय आपके लिए खुश्यों भरा चारों तरफ से खुश्याई खुश्याँ प्राप्त होगी सिंग राशी वालों समय का भरपूर लाव उठाएं इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो है मिथुन राशी मिथुन राशी मानो भगवान शिव आपके लिए इस समय में यानी साल 2023 से साल 2040 तक के समय में अप बड़ी खुश्खबरी की प्राप्ती आपको चारों तरफ से धनलाब होगा मिथुन राशी वालों साथी साथ इस समय में आपको अच्छी ख़बर मिलने के पूरे योग बन रहे हैं जी हां दोस्तों आपको बता दे आपकी महनत का फल इस समय में आपको प्राप्त होगा इसके अलावा आपके सभी रुकावटी पूरी होगी, आपके परिवार तथा दोस्तों का आपको पूरा साथ मिलेगा, साथ साथ बता दे कि भगण शिव जी की कृपा से इस समय में यानी साल 23 से लेकर 2040 टक के समय में आपके उपर भगण शिव की कृपा बनी हुई है, भगवान शिव की क्रेपास से मुश्किली दूर हो जाएंगी और आपको खोब धन की प्राप्ती होगी संतान प्राप्ती के आप संतान सुख की प्राप्ती भी होगी साथी साथ नौकरी मन चाही नौकरी की प्राप्ती होगी धन वैबव सुख में व्रिदी होगी नित्वन राशी वालों समय का भरपूर लाब उठाएं आपके लिए ये समय काफी फाइदे मंद होगा दोस्तों अगली राशी है व्रिष्चक राशी भगवान शिव की कृपा से आपके लिए साल 2023 से साल 2040 तक का समय बेहत लाब वाला रहने वाला है धन व्रिधी का लाब होगा सुख संपती में व्रिधी होगी आपकी नौकरी प्राप्ती के योग हैं घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा संतान प्राप्ती का सुख आपको प्राप्त होगा संतान प्राप्ती का सुख आपको प्राप्त होगा साथी साथ आपको बता दे कि जो लोग सरकारी नौकरी का सपना देख रहे हैं तो इस समय में सरकारी नौकरी प्राप्त हो सकती है आपको साथी साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको आपके पद में तरकी मिल जाएगी जो लोग विदेश में नौकरी करना चाहते हैं उन व्यक्तियों को विदेश में नौकरी करने की जल्द से जल्द संभावना है आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएगी जो विध्यार्ती हैं विध्यार्तियों के लिए ये समय बहुत ही अच्छा है बहुत अच्छे परिनाम प्राप्त होंगे साथी साथ व्यापार करते हैं तो व्यापार वालों के लिए दिन दुगनी राच चोगनी तरकी होगी, मुनाफ़ा होगा व्रिश्चक राशी वालों आपके सभी कार्य सफलता पुर्वक पूर्ण हो जाएंगे आपको घवराने की आविश्यक्ता नहीं है भगवान शिव का पूरा साथ मिलेगा अगली राशी जो है वो है तुला राशी तुला राशी वालों भगवान शिव की क्रिपा से साल 2023 से साल 2040 तक का जो ये समय है ये आपके लिए बहुत लाबकारी रहेगा लाब मिलेगा धन प्राप्ती के योग है नौकरी प्राप्ती के भी योग है संतान प्राप्ती के लिए भी अच्छे योग है आपके लिए मन चाहा आपको प्यार मिलेगा इस समय प्रेम सम्मंद मजबूत होंगे आपका बहुती अच्छा समय आने वाला है मान समान और प्रतिष्टा में व्रिदी होगी समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी इस समय नए अवसर की तलाश करेंगे तो आपको नए अवसर भी प्राप्त होंगे रोजगार प्राप्ती के अवसर आपको प्राप्त होंगे साथी साथ कोई कारे रुके हुए थे, वे कारे सफलता पूर्वक समय पर पूरे हो जाएंगे आय के संसादनों में व्रिधी होगी, धन लाब आपको प्राप्त होगा साथी साथ घर परिवार में खुश्नुमा माहोल रहेगा, कारुबार में व्रिधी होगी सामाजिक शेत्र में सफलता प्राप्त होगी अचानक से धन प्राप्ती की संभावना है प्रॉपर्टी समंदित ये समय बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए लाब देगा प्रॉपर्टी समंदित जो भी इन्वेस्ट करेंगे आप मकान खरीच सकते हैं बाहन खरीच सकते हैं इस समय बहुत ही अच्छा समय है ये राशी वाले समय का भरपूर लाब उठाएं अगली राशी है कुम्ब राशी कुम्ब राशी वालों आपको बता दे कि भगवान शिव की कृपास से आपको इस समय में बहुत ही शुब संदेश मिलने वाले हैं आपकी द्वारा की गई मेनत का आपको फाइदा प्राप्त होगा फल प्राप्त होगा आपको आर्थिक सिती पहले से बहतर होगी साथी साथ रुके हुए कारिश सफलता पूर्वक बनेंगे दोस्तों के साथ मेल जोल भड़ेगा साथी साथ व्यापारियों के लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है दिन दुगनी राद चोगनी तरक्की करेंगे व्यापार में व्रिधी होगी साथी साथ आपको बता दें कि कुम्ब राशी वालों आपके घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा जीवन साथी का साथ आपको पूरा मिलेगा आपकी मदुर्वानी की वज़े से आपकी सभी कार्य पूरे होंगे इस समय में भगवान शिव की कृपा आपके उपर बनी हुई रहेगी जिसके वज़े से धन समंदी सभी परिशानिया दूर होगी धन लाब प्राप्ति के योग बनेंगे आपके लिए जो कार्य रुके हुए थे वो सफलता पूर्वक बनते चले जाएंगे कुम्ब राशी वालों अब मैसूस करेंगी कि भगवान शिव की कृपा से ये समय आपके लिए बहुत ही अच्छा समय रहेगा धन प्राप्ति का समय रहेगा चारों तरफ से लाब ही लाब मिलेगा भरपूर लाब उठाएं अगली राशी है कन्या राशी कन्या राशी वालों आपको बता दे भगवान शिव की कृपा से आपके लिए ये समय बहुती अच्छा समय साबित होगा महादे भोले भंडारी कन्याराशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन है अपनी कृपा प्रधान करने वाले हैं कन्याराशी वालों के लिए अब आपके जीवन में ऐसी खुशखबरी मिलने वाली है जिसे सुनकर आपके घर परिवार में खुशियां ही खुशियां आएंगी आपका यदि कोई दुश्मन है तो वो दुश्मन डर जाएगा दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है महादेव की क्रिपा से साथी साथ आपके बड़े बड़े लाब धनलाब की प्राप्ती होने वाली है साथी साथ इस सामय में कोई बड़ी नौकरी आपको प्राप्त हो सकती है पिता का आशिर्वाद आपको मिलेगा, घर परिवार का आशिर्वाद मिलेगा, माता पिता का आशिर्वाद आपको जरूर मिलेगा, जिससे आपके सारे कार्य पोन होंगे, महादेव की क्रिपा तो बनी रहेगी, साथी साथ बड़े बुजर्वों का भी आशिर्वाद आपक वो खतम हो जाएंगी व्यापार करते हैं तो व्यापार में लाब होगा धन प्राप्ति के स्तोत्र बनेंगे आपके लिए संतान प्राप्ति का सुख प्राप्त होगा मंचहा रोजगार आपको प्राप्त होगा यदि आप नौकरी करते हैं पदोनती प्राप्त हो सकती है वाह कन्या राशी वालों समय का भरपूर लाब उठाएं। इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो खुशनसीब राशी है धनु राशी। आशीरवात से आपको नौकरी प्राप्ती के योग बनेंगे। आय में व्रिधी होगी। व्यापार में अचानक लाब मिलेगा जिसे आर्थिक सिती मजबूत होगी। सभी अधूरे काम पूरे होंगे। भगवान बोलेनाथी कृपा से इस साल 2023 से साल 2040 तक के समय में घर परि अब्रिया प्राप्त होंगी। धनलाब होगा। व्याविसाय में अचानक लाब मिलेगा। अकिसम teak धनलाब प्राप्त होगा। संदान प्राप्ती के योग है। मन चाहा रोजगार आपको प्राप्त होगा। विदेश में आपपढ़ाई कर सकते हैं। यदि कोई सपना ह वो भी पूरा हो सकता है नौकरी प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं विदेश में नौकरी करने का सपना भी यदि देखा है तो वो सपना भी पूरा होगा मतलब भगवान भोले नाद आप पर अपनी कृपा बरसाने वाले हैं आपके लिए साल 2023 से साल 2040 तक के समय में धन में ब्रिधी होगी चारों तरफ से लाब प्राप्त होगा भरपूर लाब उठाएं इन राशी वालों के लिए ये समय बहुती लाबदायक रहेगा दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको बताया साल 2023 से साल 2040 तक के समय में इन राशी वालों पर भगवान शिव की बनी रहेगी भगवान भोलेनात के आशीरवाद से इस समय इन राशी वालों को अनेक प्रकार के लाब धन लाब और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होगी जिससे इन राशी वालों को अच्छी सफलताओं प्राप्त होगी जो भगवान भोलेनात का आशीरवाद इन लोग को प्राप्त हो सकता है दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको बताया साल 2023 से साल 2040 तक के समय में इन राशी वालों पर भगवान शिव की कृपा बनी रहेगी भगवान मोलेनात के आशिरवाज से इस समय इन राशी वालों को अनेक प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होगी जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा भगवान बोलेनात का अशिरवाज आपको प्राप्त हो जै भोलेनात की वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें